और आप जिस पार्टी से आते हैं उस पार्टी जो है ये मंत्रिमंडल में शामिल नहीं हुए हैं, ये क्या कारण होगा?
देखिए, हम लोग ने इस सरकार का जो गठन हुआ,
सौरभ है जो युवा की आवाज़ उठाने के लिए सदन में इकलौता एक संदीप सौरभ है। एक सवाल है कि संविदा पर जो भी काम कर रहे हैं तो क्या लगता है उनका भविष्य कहाँ जाएगा?
जॉब करने वाले लोगों के लिए नियम है, सबके लिए।
हाँ, जॉब करने वालों के लिए है।
जो बिहार में जिनका जॉब नहीं है, जो सिर्फ तैयारी कर रहे हैं,
तो क्या तो क्या जो क्या जो छोटा कर्मचारी है वो ऑफिसर नहीं बन सकता है?
बन सकता है, निश्चित तौर से उनको बनना चाहिए।
हम्म हम्म
सरकार का ये पॉलिसी है तो इस पर देखा जाएगा।
बिल्कुल। अभी हमारे साथ पालीगंज के युवा विधायक संदीप सौरभ जी हैं और ये माले से विधायक हैं, पालीगंज विधानसभा क्षेत्र से हैं। सर, आपको बहुत बहुत स्वागत है CKTV में।
देखिए, पूरे बिहार की जनता खुश है, बल्कि हम तो कह रहे हैं कि पूरे देश में मोदी सरकार का जो जन विरोधी नीतियों के चलते जनता के भीतर जो नाराजगी थी और लोग चाह रहे थे कि विपक्ष जो है देश का वो एकजुट रहे, तो वैसे तमाम लोगों की आकांक्षाएं हमें लगता है कि आज पूरी हो रही है।
अच्छा। हम्म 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 हम्म
और जिस तरीके से बिहार के लोगों ने पिछले बार महागठबंधन को मैंडेट दिया था और बहुत कम मार्जिन से एन डी ए की सरकार बन गई और उसके बाद इन लोगों ने अलग अलग सरकारों को तोड़ना शुरू किया, तो जो महाराष्ट्र में पिछले दिनों इन लोगों ने किया उसका बदला कहिए कि बिहार ने ले लिया।
हम्म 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 ले लिया। अच्छा, एक सवाल है कि आप एम एल ए माले से हैं और आप जिस पार्टी से आते हैं उस पार्टी जो है ये मंत्रिमंडल में शामिल नहीं हुए हैं, ये क्या कारण होगा?
देखिए, हम लोग ने इस सरकार का जो गठन हुआ इसका हम लोगों ने स्वागत किया है और हम चाहते हैं कि बिहार के सामने, बिहार की सरकार के सामने जो चैलेंजेस हैं शिक्षा के मामले में, रोज़गार के मामले में, जो बुनियादी बिहार की इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो चाहे सड़क हो, गली हो, बाकी चीज़ें हों, इन सब मामलों में जो चैलेंजेस हैं हम सरकार के साथ कोऑपरेट करके काम करना चाहते हैं।
हम्म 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 अच्छा अच्छा।
लेकिन साथ ही साथ मंत्रिमंडल में न रह करके हम चाहते हैं कि जनता का जो आंदोलन है, अलग अलग मुद्दों पर जनता आज भी संघर्ष कर रही है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
अभी यहाँ मंत्रिमंडल का गठन चल रहा है, लेकिन गर्दनी बाग में छात्र जो हैं वो सातवें चरण के लिए आंदोलन कर रहे हैं, है ना।
हम्म हाँ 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 कर रहे हैं। हम्म
तो उनके और सरकार के बीच में एक पुल का काम करना, एक सेतु का काम करना, उनके मुद्दों को सरकार को कन्वे करना और सरकार को गाइड करना, समझाना कि ये मुद्दा क्यों इम्पोर्टेंट है, हम आपके भीतर से बोल रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल अच्छा, क्या बात है। हम्म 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 मैं समझ रहा हूँ।
तो इस भूमिका को भाकपा माले ने तय किया है और हम इस भूमिका को बहुत मजबूती के साथ उठाएंगे।
हम्म ऐसे भी आपके बारे में पूरे बिहार के जनता जानती है और यु, हर युवा जानता है कि एक ऐसा नेता ये संदीप सौरभ है जो युवा की आवाज़ उठाने के लिए सदन में इकलौता ये संदीप सौरभ है। एक सवाल है कि संविदा पर जो भी काम कर रहे हैं तो क्या लगता है उनका भविष्य कहाँ जाएगा?
देखिए, हम लोग मानते हैं कि समान काम का समान वेतन होना चाहिए।
हाँ। हाँ।
संविदाकरण ठीक नहीं है, ठेकाकरण ठीक नहीं है।
हाँ। हम्म हम्म
लेकिन बहुत अनफॉर्चुनेट है कि देखिए, केंद्र सरकार जिस तरीके से सारे जगहों पे
हम्म हाँ हाँ
संविदा कर्मियों को ठेल रही है और यहाँ तक कि सेना में भी संविदा का मतलब क्या हुआ, आपके हाथ से सोशल सिक्योरिटी गायब कर दिया गया।
हाँ। हाँ। हम्म। कॉन्ट्रैक्ट। हाँ।
जॉब खत्म कब होगा कोई गारंटी नहीं, और जॉब खत्म होने के बाद क्या होगा आपके साथ कोई गारंटी नहीं, तो सामाजिक सुरक्षा खत्म है।
हम्म हम्म। कोई गारंटी नहीं है। हम्म हम्म
ये नरेंद्र मोदी की सरकार सत्ता में बैठने से पहले ही, बल्कि कहिए जब अटल बिहारी वाजपेयी देश के प्रधानमंत्री थे तभी से इन लोग का सिंगल एजेंडा है कि हम जॉब के भीतर सोशल सिक्योरिटी नहीं देंगे, और इसलिए पुरानी पेंशन स्कीम को ख़त्म किया गया, नई पेंशन स्कीम लाई गई।
हम्म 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 बिल्कुल। हाँ।
और नई पेंशन स्कीम कौन नहीं जानता कि ये नो पेंशन स्कीम है।
हम्म
अभी झारखंड ने किया, पंद्रह अगस्त को झारखंड ने कह दिया कि हम पुरानी पेंशन स्कीम को लागू करेंगे।
बिल्कुल। हम्म हम्म
हम तो चाहते हैं कि बिहार सरकार भी नई पेंशन स्कीम को ख़त्म करे जो कि नो पेंशन स्कीम है, और पुरानी पेंशन योजना लागू करे, जो ठेका पर नियुक्तियां हैं उसको बंद किया जाए।
हम्म हम्म हाँ। हम्म
ये समझिए कि खास तरह का जमींदारी प्रथा है कि आप रसोईया से तीस दिन तक पाँच पाँच सौ बच्चों का खाना बनवाएंगे और महीना में उनको बारह सौ थमा देंगे, तो ये तो खास तरह का बंधुआगिरी है।
हम्म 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 बारह सौ रुपया। हम्म हम्म हम्म
तो ये सारे मुद्दों को लेकर के भाकपा माले सड़क पर आंदोलन करता रहा है और इस तरह के जितने ग्रुप्स आंदोलन किए हैं उन सब में हम लोग शामिल रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
तो अभी हम लोग की भूमिका ये निश्चित तौर से बढ़ी हुई है कि हम सरकार को उन मुद्दों पर केंद्रित करवा करके अपनी बात कहवाएं और बिहार में शोषण मुक्त रोजगार की व्यवस्था करें, ये हम चाहते हैं।
हम्म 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 बिहार में बिहार में भी बहुत सारे ऐसे डिपार्टमेंट हैं जहाँ पर ये संविदा पर बहुत सारे कर्मी हैं जो काम कर रहे हैं,
बिल्कुल उनको उनका पक्कीकरण होना चाहिए, तो हम मानते हैं बिल्कुल होना चाहिए।
होना चाहिए। तो चलिए, ये संदीप सौरभ हैं और ये पालीगंज के विधायक हैं अभी, और ये माले से विधायक हैं। तो अभी अभी हम इनसे बातचीत कर रहे हैं। एक सवाल और है कि अभी क्या है कि बिहार बिहार में जो भी कर्मी है जो सरकारी जॉब कर रहे हैं, वो ऐसा हो गया है कि अगर वो बी पी एस सी पास करना चाहते हैं तो वो दो दो से तीन अटेम्प्ट दे सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं दे सकते हैं। ऐसा क्यों?
नहीं, सरकार के इस
लेकिन बाहर बाहर के दूसरे राज्य से आकर के कितना बार भी दे सकते हैं?
वो जॉब के लिए, मेरे ख्याल से जॉब के लिए दो से तीन नहीं, तीन या चार है, तीन अटेम्प्ट है।
तीन है।
तो सरकार की पॉलिसी पे हम लोग देख करके इसका मूल्यांकन होना चाहिए अगर जरूरत पड़ेगी तो।
हाँ, लेकिन बाहर से आकर के दे सकते हैं, लेकिन बिहार के
बाहर से नहीं, बिहार जॉब करने वाले लोगों के लिए नियम है, सबके लिए।
हाँ, जॉब करने वालों के लिए है।
जो बिहार में जिनका जॉब नहीं है, जो सिर्फ तैयारी कर रहे हैं,
तो क्या तो क्या जो क्या जो छोटा कर्मचारी है वो ऑफिसर नहीं बन सकता है?
बन सकता है, निश्चित तौर से उनको बनना चाहिए।
हम्म हम्म
सरकार का ये पॉलिसी है तो इस पर देखा जाएगा।
बिल्कुल।
इसको कॉन्क्रीट अभी हम क्या कह दें।
चलिए, इसी के साथ आप देख रहे थे C K T V India news Raj Bhavan से chitranjan kushwaha के साथ।
ठीक है, चलिए।
नमस्कार, जय हिंद।